प्रणाम मित्रों, माधव विद्या संकुल द्वारा प्रस्तुत ऑनलाइन टीचिंग में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आज हम कक्षा नौ में विषय Hindi पद्य सात, सूरदास के पद, जिनमें आज के इस प्रथम वीडियो में हम कवि परिचय सूरदास जी के बारे में पढ़ेंगे। मित्रों, सूरदास जी भगवान श्री कृष्ण के एक अनन्य भक्त रहे हैं। उनकी अधिकतर रचनाओं में भगवान श्री कृष्ण के बारे में उन्होंने लिखा है। वात्सल्य रस एवं श्रृंगार रस से उनकी रचनाओं, रचनाएँ हमें देखने को मिलती है। आइए अब हम उनके जीवन के बारे में देखते हैं। महाकवि सूरदास जी का जन्म कुछ लोगों के मतानुसार दिल्ली के पास सिही नामक गांव में हुआ था। कई लोगों का मानना है कि इनका जन्म मथुरा के पास रुकना या रेणुका क्षेत्र में हुआ था। इनका जन्मांध होना भी विवादास्पद है। वल्लभाचार्य इनके गुरु थे। इनकी प्रेरणा से वे श्रीनाथ जी मंदिर में कृष्ण की लीलाओं से संबंधित पदों की रचना करते थे। ये कृष्ण के अनन्य भक्त थे। वात्सल्य एवं श्रृंगार रस के वर्णन में वे अद्वितीय है। प्रस्तुत पद में सूरदास की अनन्य भक्ति भावना का परिचय मिलता है। उनका मन सिवाय कृष्ण के कहीं और सुख नहीं पाता। जिन आंखों ने कमल के समान नयन वाले श्री कृष्ण का दर्शन कर लिया हो, वे और देव की आराधना कैसे कर सकती है। आराध्य देव का गुणगान सूर ने किया है। दूसरे पद में श्री कृष्ण का मनमोहक वर्णन किया है। बाल कृष्ण की चेष्टाओं के माध्यम से बालक कृष्ण का मनोरम्य वर्णन किया है। मित्रों, सूरदास जी ने यहाँ पर हमें दो पद दिए हैं, जिनका अध्ययन हम आगे के वीडियो के भाग दो में पढ़ेंगे। प्रणाम, हस्तो।